Hello viewer, welcome to the YouTube channel of School of Banking and SSC. तो देखिए, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, जैसा कि banking financial year का स्टार्ट हो गया है फर्स्ट अप्रैल को, और उस दिन आईबीपीएस अपना रिजल्ट डिक्लेयर करता है और हम लोग के पास बहुत सारा रिजल्ट है। एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है जो कि मैं आप लोगों के साथ डिस्कस, हम लोग डिस्कस करने के लिए आए हैं। सबसे पहला, सबसे पहले आया Dhritiman S B I P O two twenty twenty two, उसका इंटरव्यू भी हम लोग ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। उसके बाद SSC G D का रिज़ल्ट आया था, उसमें हम लोगों ने चार सिलेक्शन दिया। जो रिटर्न का एग्ज़ाम होता है, रिटर्न का जो रिज़ल्ट है वो आ चुका है, जिसमें चार बच्चों ने क्वालिफाई किया है। और देखिए, उसके बाद जो रिटर्न के बाद होता है वो फिजिकल टेस्ट होता है, तो वो तो हम लोग के हाथ में नहीं होता है, वो बच्चे ही कर सकते हैं। दौड़ना होता है, लाइक ट्वेंटी फोर मिनट में फाइव किलोमीटर दौड़ना है, तो वो उनका प्रिपरेशन वो लोग कर रहे हैं। तो जो रिटर्न में हम लोग का जो काम था हम लोगों ने अपना कर दिया, अच्छे से पढ़ाया, वो लोग चार बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं। और एक तारीख को जो रिज़ल्ट आया है, अभी कल ही हम लोग को पता चला, सुजीत चक्रवर्ती जो कि मार्केटिंग ऑफिसर स्केल वन में उनका सिलेक्शन हुआ है, और ये Sweety Das Punjab National Bank clerk qualify किया। और भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि अभी मैसेज कर ही रहे हैं। तो इसलिए देखो, रिज़ल्ट बहुत सारे हैं जो हम लोग पढ़ा रहे हैं, जितना मेहनत हम लोग कर रहे हैं उसका फल आ रहा है, बच्चे भी मेहनत कर रहे हैं उसका भी रिज़ल्ट आ रहा है। तो आप लोग को भी यही करना है कि अच्छे से प्रिपरेशन अपना स्टार्ट करना है एक सही डायरेक्शन में। देखिए, केवल क्या होता है कि अगर मान लीजिए किसी दरवाज़ा पे लिखा हुआ है पुश, अगर मैं उसको पुल करूँगा तो वो कभी नहीं खुलेगा। उसी तरीके से अगर अपना प्रिपरेशन आप सही डायरेक्शन में नहीं करोगे, रॉन्ग डायरेक्शन में करोगे, तो कभी आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो हम लोग को यही बताना है कि अगर आप एक प्रॉपर डायरेक्शन में सही गाइडेंस के अंडर में अगर आप प्रिपरेशन करते हो तो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा।
हेलो एवरीवन, देखो रिजल्ट्स आपके सामने में हैं। रिजल्ट्स इतना रिजल्ट्स हैं कि उन लोगों को बुला रहे हैं, हम लोग इंटरव्यू ले रहे हैं, कल भी इंटरव्यू लिया, आने वाले कुछ दिनों में भी इंटरव्यू लेंगे। रिजल्ट्स का कमी नहीं है, ठीक है, रिजल्ट्स ही रिजल्ट्स है। ये मुझे बहुत खुशी होती है ये बात कहने में, रिजल्ट्स ही रिजल्ट्स हैं। बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं, पास होते हैं, इससे ज़्यादा हम लोग को क्या चाहिए। और जो पास होने के बाद जो उन लोग के उन लोग के जो चेहरे पे जो स्माइल होता है, the way they talk to us, उन लोग के माता पिता जिस तरह से हम लोगों से बात करते हैं, तो वो हम लोग को बहुत अच्छा लगता है। रिजल्ट्स का कमी नहीं है, रिजल्ट्स आया है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सीधा मतलब हम लोग ये बात कर सकते हैं कि पढ़ाई बहुत अच्छा चल रहा है। अब पढ़ाई अच्छा चल रहा है, पढ़ाई सही डायरेक्शन में भी तो चलना चाहिए ना। देखो अब किताब इतना मोटा मोटा किताब है, वो सबको पढ़ाने लगेंगे तो क्या होगा, आप क्रैश हो जाएंगे। सबसे पहले तो हम लोग क्रैश हो जाएंगे। ऐसा नहीं होता। सही चीज़ जो एग्जाम में आता है वही चीज़ पढ़ाते हैं हम लोग, और कुछ फेक वोक नहीं है हम लोग, ठीक है। एकदम सॉलिड पढ़ाता है सब, आपके रिजल्ट्स आपके सामने में है। School of banking is number one, सबसे देखो सात साल से नंबर वन में है हम लोग School of Banking, results देने में नंबर वन में है हम लोग, और आने वाले दिनों में भी हम लोग नंबर वन में ही रहेंगे। क्योंकि क्योंकि जिस तरह से रिजल्ट्स आ रहा है, जिस तरह से हम लोग रिजल्ट्स पब्लिश कर रहे हैं, कोई भी दूसरा इंस्टीट्यूट इस तरह से पब्लिश नहीं कर पाया रिजल्ट्स। मैं बात कर रहा हूँ जो सच है वही मैं बात कर रहा हूँ आपसे।
ठीक है। सो आपको क्या करना है, अभी आपको पढ़ना है, पढ़ करके सही डायरेक्शन लेना है, सही डायरेक्शन आपको मिलेगा तभी आपको, आपको क्लियर करना है एग्जाम। बार बार मौका नहीं मिलेगा, अभी, अभी ही मौका मिलेगा। और एक बात है कि ज़्यादा देखो, ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ता है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो साल या तीन साल मेहनत करना है और सही डायरेक्शन में मेहनत करना है। मैं, हम लोग ये वीडियो इसलिए बना रहे हैं क्योंकि आपको ये बता सके कि school of banking and SSC कितना मेहनत कर रहा है। They are working towards the goal of the students. जो स्टूडेंट का गोल है उसके, उसके ऊपर हम लोग मेहनत कर रहे हैं। रिजल्ट्स आपके सामने में है। रिजल्ट्स ऐसा नहीं भैया कि कोई भी, कोई भी आया है आकर के हम लोग उसका फोटो दिखा दिया भैया ये पास हो गया, ऐसा नहीं। वो लोग आ रहे हैं, ठीक है, वो लोग आ रहे हैं इंस्टीट्यूट में आ रहे हैं, वो लोग इंटरव्यू दे रहे हैं, वो लोग हम लोग से बात कर रहे हैं, वो लोग आपको बोल रहे हैं कि प्रिपरेशन हो यहाँ से किया है और वो पास हुआ है। रिजल्ट्स आपके सामने में है, ठीक है। हम लोग सिर्फ हवा हवाई बात नहीं कर रहे कि भैया वो, वो इतना पास हो गया उतना पास हो गया, ऐसा नहीं बोल रहे। जो पास हुआ आपके सामने में, इंटरव्यू आपके सामने में है। एस बी I P O का धृतिमान दत्ता का एस बी I P O का जो मेन्स जो पास हुआ है, इंटरव्यू पास होकर के अभी मेडिकल हो रहा है उसका, ठीक है, मेडिकल में तो पास होगा। आप जरा सोचो कि ऐसा जो रिजल्ट है इतना अच्छा, जो banking का सबसे टॉप मोस्ट जो बैंक है, जो एसबीआई का जो सबसे ज़्यादा टफ एग्जाम्स होता है, उधर में हम लोग का स्टूडेंट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। वो देखो ऐसा परफॉर्म हमेशा नहीं होता है, ठीक है। हम हर, हर इंस्टीट्यूट कहीं में भी जाओ, आप खुद से पढ़ो, इस तरह से परफॉर्मेंस देना बहुत ही मुश्किल है। ये इस तरह से परफॉर्मेंस तभी होता है जब आप अच्छा से शॉर्ट ट्रिक्स आप अप्लाई करेंगे और सही तरीके से सही चीज़ से पढ़ेंगे, सही टाइम में पढ़ेंगे, तभी ये चीज़ होता है, ठीक है। तो ये वीडियो इसलिए हम लोगों ने बनाया कि सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, सिलेक्शंस की कमी नहीं है हमारे इंस्टीट्यूट में, ठीक है। सो आशा करता हूँ आप लोग भी अच्छे से पढ़ाई करेंगे, सिलेक्शन आप लोगों को भी मिलेगा, है कि नहीं?
वही, और एक मैं तो बताना भूल ही गया, आरबीआई में भी दो बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। वो लोग ऑलरेडी मतलब एम्प्लॉयड थे, लेकिन उन्होंने अपना जो ब्रांच का प्रमोशन होता है उसके लिए आए थे हमारे पास।
यस, आरबीआई में
हम लोगों ने ऑलमोस्ट डेढ़ महीने जम के उन लोगों को पढ़ाया और ऑलमोस्ट सभी ने, दो बच्चे आए थे, दोनों तीन आए थे, जिसमें से दो का सिलेक्शन हो गया, एक का अभी भी वेटिंग लिस्ट में चांसेस है उनका भी हो जाएगा।
दो को सिलेक्शन
तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट ही रिजल्ट है। तो आरबीआई में भी हम लोगों ने दिया है, ऐसा नहीं कि कोई भी बैंक हम लोगों से बचा हुआ है, ऑलमोस्ट सभी जगह सिलेक्शन है।
कोई भी बैंक छूटा नहीं हुआ है, कोई भी बैंक छूटा नहीं हुआ है, हर जगह। जब मान लो कि मान लो कोई भी कोई भी चीज़ देखो, ssc में सिलेक्शन हुआ, ठीक है, banking में हुआ। अच्छा banking कहाँ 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 हुआ है? आरबीआई में हुआ, एसबीआई में हुआ, आईबीपीएस में हुआ है, नाबार्ड में हुआ है, और कहाँ बाकी है? कहीं बाकी है? आसाम ग्रामीण विकास बैंक में हुआ, पंजाब नेशनल, हर जगह में हम लोग का हम लोग का banking का स्टूडेंट है। और एक और एक बात मानो, ठीक है, मैं बात बोल रहा डंके की चोट में एक बात बोल रहा हूँ कि आसाम गवर्नमेंट का कोई ऐसा ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है जहाँ में हम लोग स्टूडेंट काम नहीं कर रहे हैं। आप सेक्रेटरीट में जाओ, पूरा बैच मिल जाएगा आपको, ठीक है। सेक्रेटरीट में इतना ज़्यादा सिलेक्शन, क्योंकि सही सही पढ़ाई होता है, सही पढ़ाई कराते हैं करते हैं और सही मेहनत से पढ़ाई पढ़ाई कराते हैं हम लोग स्टूडेंट्स।
यही बोलना था आप लोगों के साथ शेयर करना था, हम लोगों की खुशी है, खुशी चेहरे पे दिख रहा होगा, ठीक है, तो वही आप लोगों के साथ शेयर करना था। Thank you very much.